खा के बताओ महनूर कैसी बनी है?
बहुत अच्छी है।
जैसे हम नूडल्स खाते हैं या macaroni खाते हैं बिल्कुल वैसी ही है ना?
जी।
चलो और खाओ, तुम्हारे लिए ही बनाई है स्पेशल मैंने। अस्सलामुअलैकुम, Abeera Ahmed food secret में आप सबका welcome है। उम्मीद है जी आप सब खैर खैरियत से होंगे और अपने घरों में खुश होंगे। तो जी फ़्रेंच फ्राइज़ तो सब बच्चों की जान है और macaroni और पास्ता भी बच्चों को बहुत ही ज़्यादा पसंद है। तो जी आज मैं आपके लिए आलूओं की मदद से हम macaroni बनाएंगे और आप एक दफ़ा बनाएंगे तो बार बार बनाने पर इंशाअल्लाह मजबूर हो जाएंगे। इतनी अच्छी और मज़े की बनती हैं और बच्चों को तो बहुत ही अच्छी लगेंगी। तो नई नई चीज़ें मैं आपको बनाना बताती हूँ ताकि बच्चे जो हैं वो एक ही चीज़ खा के बोरिंग महसूस ना करें, तो उनको आप स्पेशल लंच में भी दे सकते हैं बना के। तो इसके लिए जी हमने अपने हस्ब ज़ायका, हस्ब ज़रूरत जितने आपको जी ज़रूरत हो अपने आलूओं की जो उतने लें। और मैं आपको दो से तीन तरीक़ों से इसकी कटिंग बताऊंगी, जो तरीक़ा आपको आसान लगे उस तरीके से काटें। तो ये देखें हमने अपने आलू जो हैं वो बिल्कुल जैसे हम चिप्स के लिए काटते हैं वैसे हमने बारीक बारीक बिल्कुल काट लिए हैं। और इसको ये देखें अब हम एक साइड से ऐसे दोबारा से कटिंग करते जाएंगे और बिल्कुल पतले पतले हम इसको काट लेंगे लंबाई के रुख। और काटने के बाद जी हम इसको साथ ही पानी में डालते जाएंगे ताकि ये काले ना हो, क्योंकि आपको पता है अगर आलू हम वैसे ही रख दें तो ये ब्लैक होना स्टार्ट हो जाते हैं। ये देखिए ऐसे हमने इसको लंबाई के रुख काट लिया है। तो ये एक और तरीका बता रही हूँ, जो आपको पसंद हो जी आपने वही फॉलो करना है, या जो आपको ज़्यादा अच्छा लगे वो आप फॉलो करें और अपने यहाँ से कटिंग कर लें सारे और इसको पानी में रख दें ताकि ये काले ना हो। और फिर हम हमने सारे ऐसे अपने आलू देखें रेडी कर लिए हैं और अब हम इसको ब्लांच कर लेंगे। ब्लांच करने के लिए हमने अपना पानी बॉयल होने के लिए रख दिया, उसमें आलू हम ऐड कर देंगे चार से पाँच मिनट के लिए। इसको हम कुक करके दोबारा स्टेन करके रख लेंगे साइड पे। और इसमें हम आलू डालने के बाद वन टेबल स्पून के करीब नमक ऐड किया है ताकि हमारे आलू जो हैं उसमें फ्लेवर आ जाए अच्छा सा। और इसको अब हम स्टेन करके साइड पर रख लेंगे। तो आए जी अब हम अपनी macaroni बना लेते हैं। macaroni बनाने के लिए अब हमने जी अपने पैन में ऑयल ऐड किया वन टेबल स्पून, उसमें हमने जिंजर गार्लिक पेस्ट लिया, वो भी वन टेबल स्पून के करीब था। और उसको अब हम फ्राई कर लेंगे ताकि वो हल्का सा गोल्डन ब्राउन हो जाए और उसका जो एक कच्चापन है वो ख़त्म हो जाए। तो जब ये ख़त्म हो जाए तो अब हमने अपना चिकन लिया है स्ट्रिप्स में कटा हुआ लंबाई के रुख, आप जो भी आपको जी शेप पसंद हो आप उसी लिहाज से अपना कटिंग करवा सकते हैं। और फिर अब हम इसमें काली मिर्च डालेंगे वन टेबल स्पून के बराबर, और लाल मिर्च अगर आपको पसंद हो तो डालें, वरना अगर स्पेशल बच्चों के लिए बनाएं तो बेशक ऐड ना करें। और नमक इसमें हस्ब ज़ायका जितनी आपको ज़रूरत हो जी वही हम उस लिहाज से ऐड करेंगे। और इसको अब हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
माशाल्लाह से बहुत ही अच्छी हमारी Recipe रेडी होगी, आपने लाजमी एक दफ़ा बनानी है। और इसमें अब हमने शिमला मिर्च अपनी ऐड कर दी है, वो भी हमने लंबाई के रुख कटी ऐड की है। वन टेबल स्पून पानी ऐड किया ताकि जो हमारा मसाला है वो जले नहीं। और अब हम इसमें जी अपनी सॉसेस ऐड करेंगे, उसमें हमने अपनी चिली सॉस ऐड करेंगे वन टेबल स्पून और फिर इसको मिक्स कर लेंगे अच्छे से। और मिक्स करने के बाद इसमें हम अब सोया सॉस ऐड करेंगे, वो भी वन टेबल स्पून के बराबर। और फिर इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। माशाल्लाह से बहुत अच्छी इसकी खुशबू है और लुक माशाल्लाह से बहुत अच्छी आप देख सकते हैं। और फिर हमने ब्लांच किए हुए आलू जो हैं वो इसमें ऐड कर दिए हैं और इसको अब हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो उम्मीद है जी आपको मेरी Recipe पसंद आ रही होगी। पसंद आ रही है तो जी लाइक कर दें, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को लाजमी प्रेस करें ताकि हर नए आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके और मैं आपके लिए ऐसी अच्छी अच्छी और यूनिक Recipes लेके आती रहूँ। और आपने एक दफ़ा लाजमी जो ट्राई करनी है, इंशाल्लाह आप macaroni जो है उसका फ्लेवर भूल जाएंगे, इतनी मज़े की हमारी बनती है। तो इसको थोड़ा सा और चटपटा बनाने के लिए हमने इसमें एक टेबल स्पून के बराबर केचप ऐड किया है और इसको अब हम मिक्स करके अच्छे से पकने के लिए रख देंगे पाँच मिनट के लिए, ताकि जो हमारे आलू हैं वो अच्छे से सॉफ्ट हो जाएं। तो हमारे आलू जो हैं वो माशाल्लाह से रेडी हो गए थे और हम बिल्कुल लास्ट में अब हमने इसकी आग जो है वो बंद कर दी है और उसमें ये देखें ऐसे लंबाई का रुख कटा हुआ टमाटर हमने ऐड कर दिया है और ऊपर से हरा धनिया ऐड करेंगे और माशाल्लाह से हमारी जो आलू macaroni है वो बिल्कुल रेडी हो गई है। और इसको अच्छे से मिक्स करें और गरम गरम अपने बच्चों को सर्व करें और लंच में आप बना के दें उनको लंच बॉक्स में, माशाल्लाह से उनको बहुत अच्छी लगेगी और वो बार बार फरमाइश करके आपसे लाजमी बनाएंगे। तो इसको हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है और अब हम इसको अपनी प्लेट में निकाल लेंगे और आप ख़ुद भी खाएं और अपने बच्चों को भी दें। माशाल्लाह से बहुत अच्छी हमारी Recipe रेडी हो गई है। तो यह है जी फाइनल लुक। उम्मीद है जी आपको मेरी आज की Recipe पसंद आई होगी। पसंद आई है तो जी जाते जाते लाइक कर दें। इंशाल्लाह मैं आपसे अगली वीडियो में मुलाकात होगी, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।